हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes और मैं हूं बच्चों केमिस्ट्री मेंटर प्रज्वल सिंह। आज बच्चों हम आपका स्टार्ट करेंगे अर्धचालक के प्रकार। अब अर्धचालक बच्चों क्या होता है, तो इसके पिछले लेक्चर में बच्चों हमने चालक पढ़ लिया, कुचालक पढ़ लिया और अर्धचालक पढ़ लिया। और बच्चों अगर आपको चालक, कुचालक और अर्धचालक नहीं पता है तो आप बच्चों प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको प्रीवियस लेक्चर मिलेगा और उसे देखिए, फिर इस लेक्चर पर आप आइए। चलो बच्चों हम यहाँ देखते हैं आपका कि सबसे पहले अर्धचालक क्या होते हैं बच्चों। तो आपको पता है कि अर्धचालक क्या होते हैं, जिनकी चालकता चालक और कुचालक के बीच में हो। जिनकी चालकता चालक और कुचालक के बीच में हो, तो कहने का मतलब <coughs> कहने का मतलब दस घाते माइनस चार, सॉरी, अर्धचालक बच्चों क्या होते हैं, जिनकी चालकता चालक और कुचालक के बीच में हो, अर्थात बच्चों दस घाते माइनस छः से दस घाते चार ओम इनवर्स और मीटर इनवर्स हो, उसे हम क्या कहते हैं, अर्धचालक कहते हैं। और बच्चों अर्धचालक बच्चों दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के बच्चों। और यहाँ पर हम आपका कॉलम बना देते हैं। एक होता है बच्चों शुद्ध अर्धचालक, क्या मेरे प्यारे बच्चों, एक होता है आपका शुद्ध अर्धचालक और एक होता है बच्चों आपका अपद्रवी अर्धचालक। क्या आता है बच्चों, अपद्रवी अर्धचालक। अब बच्चों आपका शुद्ध अर्धचालक क्या होता है इसे आप समझिए। बच्चों देखिए कि अर्धचालक किससे बनाए जाते हैं। सबसे पहले आपके दिमाग में तो ये क्वेश्चन आएगा, तो आपको बच्चों याद रखना है क्या, जीई और ईएसआई, जर्मेनियम और बच्चों सिलिकॉन। जर्मेनियम और सिलिकॉन से क्या बनाए जाते हैं बच्चों, शुद्ध अर्धचालक बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं, शुद्ध अर्धचालक बनाए जाते हैं। इसमें हम क्या लिखेंगे, ऐसे अर्धचालक, ऐसे अर्धचालक जो जर्मेनियम और सिलिकॉन से बने हो, जो जर्मेनियम और सिलिकॉन से बने हो उन्हें हम क्या कहेंगे, शुद्ध अर्धचालक कहेंगे। अब इतनी बातें समझ में आई तो आ जाइए बच्चों। जैसे हमने बच्चों यहाँ से आपका सिलिकॉन एलिमेंट लिया तो इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, चौदह होता है। कितना आता है बच्चों, चौदह होता है। और चौदह का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो के कोष में बच्चों जाएगा एल और एल कोष में जाएगा बच्चों आठ। आठ दो दस कितना हो गया बच्चों, सॉरी आठ दो कितना हो बच्चों, दस हो गया, के एल और एम में कितना जाएगा बच्चों, चार। तो सिलिकॉन के बाह्यतम कोश में बच्चों कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन। इसलिए ये बच्चों आपकी जो संरचना बनाता है चतुष्फलकी बनाता है। क्या बनाता है, चतुष्फलकी संरचना बनाता है। और ये जो बंध बनाएगा बच्चों, कितने बंध बनाएगा, चार सहसंयोजी बंध बनाएगा। तो सबसे पहले आओ इसके बारे में हम आपका लिख लेते हैं। तो ठीक है बच्चों, अब शुद्ध अर्धचालक में क्या लिखें बच्चों, वह अर्धचालक, वह अर्धचालक जो सिलिकॉन या जर्मेनियम जो केवल, या बच्चों केवल लगा देते हैं, वे अर्धचालक जो केवल सिलिकॉन या जर्मेनियम से बने होते हैं, बने होते हैं, उन्हें, उन्हें शुद्ध अर्धचालक, उन्हें शुद्ध अर्धचालक कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं बच्चों, इन्हें शुद्ध अर्धचालक कहते हैं। जैसे बच्चों इनके बाह्यतम कोश में, इनके बाह्यतम, इनके बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होते हैं, इसलिए, इसलिए ये चार सहसंयोजी बंध बच्चों कौन सा बंध बनाएंगे, सहसंयोजी बंध, इसलिए ये चार सहसंयोजी बंध, इसलिए चार सहसंयोजी बंध बनाते हैं। ये कितने बंध बनाएंगे बच्चों, चार सहसंयोजी बंध बनाते हैं। जैसे बच्चों यहाँ देखिए, यहाँ आपने सपोज किया बच्चों क्या है, कोई सिलिकॉन है, क्या बच्चों कोई सिलिकॉन है, सिलिकॉन है, तो यह कितने बंध बनाएगा, इसके चारों तरफ कितने सिलिकॉन है बच्चों, ये एक यहाँ पर है और एक बच्चों यहाँ पर है और एक यहाँ पर है और एक बच्चों कहाँ पर है, यहाँ पर है। एक इनसे बना सकता है, एक इनसे और एक इनसे और एक इनसे। तो एक ही सिलिकॉन कितने बंध बना रहा है बच्चों? चार। इसी प्रकार से ये भी बच्चों बनाएंगे, इसी प्रकार से बच्चों ये भी बनाएंगे, और जो भी दिख रहे हैं वो भी सिलिकॉन बनाएंगे। तो ये हम इसलिए बच्चों आपको बता रहे हैं कि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पर बच्चों ये आप देख पा रहे हैं, हमने ये क्या बनाया, आपका सिलिकॉन का बच्चों क्या बना दिया है, एक अर्धचालक बना दिया है। अब बच्चों अब एक बात और आप ध्यान रखिए कि चाहे आपका सिलिकॉन का हो बच्चों, चाहे आपका जर्मेनियम का हो, जीई का हो, इनकी जो चालकता होती है ना बच्चों बहुत ज़्यादा कम होती है, बहुत ज़्यादा कम होती है, बहुत ज़्यादा न्यून होती है। और बहुत ज़्यादा न्यून होने के कारण बच्चों हम इनकी चालकता को बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए क्या मिलाते हैं, इसमें अशुद्धियाँ मिलाते हैं। क्या मिलाते हैं बच्चों? अशुद्धियाँ मिलाते हैं। अब जब किसी हम शुद्ध अर्धचालक में क्या मिला दें, अशुद्धियाँ मिला दें, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? अपद्रवी अर्धचालक कहते हैं। क्या कहते हैं? अपद्रवी अर्धचालक कहते हैं। और बच्चों एक बात यहाँ पर और याद, इनकी जो संरचना मिलेगी वो क्या मिलेगी? चतुष्फलकी मिलेगी। क्या मिलेगी? चतुष्फलकीय। अब बच्चों अब इसमें क्या है बच्चों, अपद्रवी अर्धचालक, इसको आप ध्यान दीजिए। अभी हमने आपको बताया कि जब शुद्ध अर्धचालक की, शुद्ध अर्धचालक की चालकता, शुद्ध अर्धचालक की चालकता बहुत कम होती है, चालकता बहुत कम होती है, इसलिए इनकी चालकता बढ़ाने के लिए, इसलिए इनकी चालकता बढ़ाने के लिए इसमें, अब बच्चों अगर आपसे कोई पूछे कि सिलिकॉन किस ग्रुप का एलिमेंट है, तो आपको पता है बच्चों अगर सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे, सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो आपको क्या मिलेगा बताइए बच्चा, क्या मिलेगा? दो, आठ और चार मिलेगा। और बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है, मतलब किस ग्रुप का एलिमेंट है बच्चों? फोर्थ ए का एलिमेंट है। तो बच्चों फोर्थ ए में हम किसकी शुद्धियाँ मिला सकते हैं? एक फिफ्थ ए की शुद्धियाँ मिला सकते हैं और एक किसकी मिला सकते हैं बच्चा? थर्ड ए की शुद्धियाँ मिला सकते हैं। तो फोर्थ ए का एलिमेंट है और इसकी चालकता को बढ़ाने के लिए हम दो प्रकार की शुद्धियाँ मिला सकते हैं, कौन कौन? थर्ड ए का और फोर्थ ए का। तो शुद्ध अर्धचालक की चालकता बहुत कम होती है, इसलिए इनकी चालकता को बढ़ाने के लिए इसमें वर्ग फाइव ए या थर्ड ए की अशुद्धियां मिलाते हैं, की अशुद्धियां मिलाते हैं। क्या मिलाते हैं बच्चों? अशुद्धियां मिलाते हैं, जिसको बच्चों हम क्या कहते हैं? जिसको मेरे प्यारे बच्चों क्या कहते हैं? डोपिंग कहते हैं। जिसको क्या कहते हैं लोग? जिसको डोपिंग कहते हैं। जिसको क्या कहते हैं? डोपिंग कहते हैं। जिसको क्या कहते हैं बच्चों? डोपिंग कहते हैं। और इस प्रकार के अर्धचालक क्या कहलाते हैं? अपद्रवी अर्धचालक कहलाते हैं। और इस प्रकार के अर्धचालक को और इस प्रकार के अर्धचालक को अपद्रवी अर्धचालक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? अपद्रवी अर्धचालक कहते हैं। तो अपद्रवी अर्धचालक बच्चों कितने प्रकार के होते हैं, यहां पर ध्यान दीजिए। अगर बच्चों आपका सिलिकॉन है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बच्चा आप क्या पा गए? दो, आठ और क्या पा गए? चार। और इसमें यदि हम मिलाएंगे किसकी शुद्धियां? फाइव ए की शुद्धियां मिला दें, किसकी बच्चों? फाइव ए की शुद्धियां मिला दें, तो आपको पता है कि जो आपको सिलिकॉन होगा चार सहसंयोजी बंध बनाएगा। कितने बनाएगा बच्चों? चार सहसंयोजी बंध बनाएगा और चार बनाएगा। लेकिन यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं आपको? पांच इलेक्ट्रॉन। कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं बच्चों? पांच इलेक्ट्रॉन। और यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है बच्चा?
चार इलेक्ट्रॉन। और चार इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर पांच इलेक्ट्रॉन है, तो बंध लेकिन बनाएगा कितना? चार ही बनाएगा। और जब चार बनाएगा तो एक इलेक्ट्रॉन बच्चों क्या रह जाएगा? फ्री रह जाएगा, मुक्त रह जाएगा। तो आपका यही इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? विद्युत धारा का प्रवाह के लिए क्या होगा? जिम्मेदार होगा। अब विद्युत धारा के प्रवाह के लिए कौन सा जिम्मेदार है बच्चों? इलेक्ट्रॉन जिम्मेदार है, इसलिए हम इसे क्या कहेंगे? एन टाइप अर्धचालक कहेंगे। मेरे प्यारे बच्चों क्या कहेंगे? एन टाइप अर्धचालक कहेंगे। क्या ये बात समझ में आई आपको? इसे हम क्या कहेंगे? एन टाइप अर्धचालक कहेंगे। तो कहने का क्या मतलब निकला, थोड़ा सा आप गौर कीजिए कि जब हमने आपका फोर ए का एलिमेंट था, कौन सा एलिमेंट था? सिलिकॉन था बच्चों, सिलिकॉन था। और जिस जब इसमें हमने क्या मिलाया? फाइव ए का एलिमेंट मिला दिया। तो जब हमने एलिमेंट को मिला दिया बच्चों, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं सिलिकॉन बनाया केवल चार बंध, और चार बंध बनाने के कारण यहाँ पर हो गई इलेक्ट्रॉन की अधिकता। जब इलेक्ट्रॉन की अधिकता हुई तो यही विद्युत धारा के प्रवाह के लिए कौन जिम्मेदार है? इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन होता है बच्चों निगेटिव, इसलिए निगेटिव का पहला लेटर है एन, इसलिए हम इसे क्या कहेंगे? एन टाइप अर्धचालक कहेंगे। कब? जब आप फिफ्थ ए का एलिमेंट मिलाएं। और यही बच्चों हमने यहाँ फिफ्थ ए का न मिला करके हमने क्या मिला दिया मेरे प्यारे बच्चों? थर्ड ए का एलिमेंट मिला दिया। क्या मिला दिया? थर्ड ए का एलिमेंट मिला दिया। जैसे एल्यूमिनियम, आपको पता है बच्चों, यदि आप थर्ड ए का एलिमेंट मिलाएंगे तो कितना बंध बनेगा? एल्यूमिनियम के पास कितना? केवल तीन इलेक्ट्रॉन। कितना इलेक्ट्रॉन बच्चा? अगर आप थर्ड ए का एलिमेंट मिलाएंगे तो कहने का मतलब तो बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तीन इलेक्ट्रॉन होंगे। और लेकिन यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है आपके पास सिलिकॉन के? चार इलेक्ट्रॉन है बच्चा। कितने इलेक्ट्रॉन है? चार इलेक्ट्रॉन है। और चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, तो बंध क्या बनेगा बच्चों? तीन बंध बनेगा। कितने बंध बनेगा? तीन बंध बनेगा बच्चों। और तीन बंध बनने बनेगा। और यहाँ पर आपका क्या होगा, ध्यान दीजिए बच्चों, तो जब आपका केवल तीन बंध बनेगा तो यहाँ पर बच्चों एक बंध की रह गई कमी, तो एक बंध की कमी को पूरा करने के लिए फिर दूसरा इसको इलेक्ट्रॉन देगा, और जब दूसरा इलेक्ट्रॉन देगा तो वहां पर स्थान खाली होगा, तो मतलब किसका निर्माण होगा? आपका होल का निर्माण होगा। और होल का निर्माण होगा तो बच्चों वह क्या होता है? पॉजिटिव होता है। क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? पी टाइप कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? पी टाइप अर्धचालक कहते हैं। अगर बच्चों यहाँ पर आपको बात नहीं समझ में आई है तो अभी हम आगे चल रहे हैं, वहां पर यह बात आपको अच्छे से समझ में आएगी, इसलिए आप वीडियो में बने रहिए। अब हम बात करेंगे आपके अर्धचालक, अपद्रव्यी अर्धचालक कितने प्रकार के बच्चों? दो प्रकार के मेरे प्यारे बच्चों। कौन कौन? एक होता है बच्चों एन टाइप अर्धचालक और एक होता है बच्चों पी टाइप अर्धचालक। इतनी बात समझ में आई। अब बच्चों एन टाइप अर्धचालक क्या होता है? तो वह अर्धचालक जिसमें बच्चों, वह अर्धचालक जब हम आपका वर्ग फोर ए में किसकी अशुद्धियाँ मिला दे, फाइव ए की अशुद्धियाँ मिला दे तो क्या बनेगा? एन टाइप अर्धचालक। और जब हम थर्ड ए की अशुद्धियाँ मिला दे तो आपके क्या बनेगा? पी टाइप अर्धचालक बनेगा। तो आओ इसका हम डिस्कशन करें। आई होप बच्चों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं बच्चों आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों जय हिंद और जय भारत। एक बात बच्चों, आपका अगला लेक्चर एन टाइप और पी टाइप अर्धचालक होगा, तो आप वीडियो देखना मत भूलेगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं हम आपसे अगले लेक्चर में।